नमस्कार, Hindipedia चैनल में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। दोस्तों, आपको लगातार हिंदी साहित्य से संबंधित परीक्षा के लिए उपयोगी प्रश्नोत्तरी दे रहे हैं। उसी प्रश्नोत्तरी के क्रम में आज एक नई प्रश्नोत्तरी के साथ उपस्थित हैं। यह प्रश्नोत्तरी जो प्रश्न दिए जा रहे हैं यह परीक्षाओं में लगातार पूछे जा रहे हैं। ऐसे ही प्रश्न परीक्षाओं में आते हैं तो इसको एक बार जरूर पढ़ें। इससे पहले आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को भी Subscribe कर सकते हैं, जिससे हमारे द्वारा महत्वपूर्ण प्रश्नों की प्रश्नोत्तरी आपको मिलती रहेगी। आइए चलते हैं पहले प्रश्न पर। हिंदी नवरत्न के लेखक हैं। हिंदी नवरत्न के लेखक मिश्र बंधु विनोद, मिश्र बंधु प्रताप नारायण मिश्र, महावीर प्रसाद द्विवेदी, रामचंद्र शुक्ल। तो यहाँ पर ध्यान दें, हिंदी नवरत्न जो लिखा है मिश्र बंधुओं ने लिखा है। हिंदी नवरत्न किसने लिखा है? मिश्र बंधुओं ने। तो हिंदी नवरत्न को इस तरह से देखेंगे कि मिश्र बंधुओं ने लिखा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो हमारे सामने है, आलखंड का दूसरा नाम क्या है? आलखंड, बीसल देव रासो, परमाल रासो, खुमाण रासो, हमीर रासो। चार रासो काव्य दिए गए हैं। आलखंड के लेखक जो हैं उसमें से सही विकल्प है परमाल रासो। परमाल रासो आलखंड के सही विकल्प हैं। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, कविता के नए प्रतिमान रचना की रचना विधा है। अब यहाँ रचना विधा पूछी गई है, रचनाओं की विधा से संबंधित प्रश्न है। यात्रा वृत्तांत, निबंध, आलोचना, समालोचना। तो यहाँ पर आपको सही विकल्प जो दिख रहा है आलोचना। कविता के नए प्रतिमान आलोचना विधा की रचना है। आलोचना विधा की रचना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न इस तरह से है, आलोचना विधा की रचना शुद्ध कविता की खोज। रचना के रचनाकार हैं। शुद्ध कविता की खोज की बात की जा रही है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल, यशपाल, मुक्तिबोध, दिनकर। तो यहाँ पर आपको शुद्ध कविता की खोज अगर बात की जाए तो शुद्ध कविता की खोज दिनकर की आलोचना आलोचनात्मक रचना है। शुद्ध कविता की खोज। अगले प्रश्न पर चलते हैं। निर्मल वर्मा किस रचना से नई कहानी की शुरुआत मानी जाती है? निर्मल वर्मा की किस रचना से नई कहानी की शुरुआत मानी जाती है। तो परिंदे है, सालवती है, ग्राम है, राजा निर्बसिया है। तो इस तरह से चार रचनाएं यहाँ दी गई हैं। चारों में जो परिंदे हैं निर्मल वर्मा की, यह कहानी की रचना है और इसी से नई कहानी की शुरुआत मानी जाती है। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। राजेंद्र यादव की रचना एक इंच मुस्कान की रचना विधा है। एकांकी, उपन्यास, नाटक, कहानी। तो यहाँ पर राजेंद्र यादव जो एक इंच मुस्कान की बात करते हैं तो उपन्यास विधा में करते हैं, उपन्यास विधा में करते हैं। अगला प्रश्न इस प्रकार से है, परख उपन्यास के उपन्यासकार हैं प्रेमचंद, प्रसाद, जैनेन्द्र, वृंदावन लाल वर्मा। तो यहाँ पर आप ध्यान से देख पाएंगे परख उपन्यास के उपन्यासकार जैनेन्द्र जी हैं। जैनेन्द्र जी का उपन्यास है परख। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न इस तरह से है, किसने उपन्यास को प्रेम का विज्ञान कहा है? यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी ने, किशोरी लाल गोस्वामी ने। तो यहाँ सही विकल्प आपके सामने जो है, किशोरी लाल गोस्वामी ने उपन्यास को प्रेम का विज्ञान कहा है। किशोरी लाल गोस्वामी ने उपन्यास को प्रेम का विज्ञान कहा है। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, इत्यलम गीत रचना के रचनाकार हैं। यह प्रश्न PGT 2010 में पूछा भी गया है। ऐसे ही प्रश्न हम लिए हैं जो लगातार परीक्षाओं में पूछे जा रहे हैं, प्रायः रिपीट किए जा रहे हैं। ऐसे प्रश्नों की श्रृंखला आज आपके सामने यह लेकर आए हैं। इन प्रश्नों को बड़े ध्यान से आप पढ़िए। अज्ञेय इत्यलम गीत रचना के रचनाकार कौन है? अज्ञेय, निराला, धूमिल, पंत। तो यहाँ पर आप सही विकल्प जो चुनाव करेंगे, सही विकल्प है अज्ञेय की गीत रचना है इत्यलम। अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, लोकायतन प्रबंध काव्य के रचनाकार हैं। यह राजस्थान PGT में पूछा गया है 2009 में। प्रसाद, पंत, निराला, धर्मवीर भारती। तो यह प्रश्न जो है आप इसमें देखिए लोकायतन, तो आप अभी समझ गए होंगे इसका सही विकल्प क्या है। इसका सही विकल्प आपके सामने है जो बी है, पंत। लोकायतन प्रबंध काव्य के रचनाकार कौन है? पंत जी हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हिंदी साहित्य की रचना जिसे आधुनिक गीता कहा जाता है, हिंदी साहित्य की वह रचना जिसे आधुनिक गीता कहा जाता है, वह रचना कौन सी है? तो वह रचना कौन सी है? आप आधुनिक गीता के नाम से विख्यात रचना को जानते भी होंगे, नहीं जानते हैं तो सही विकल्प आपका है कुरुक्षेत्र।
कुरुक्षेत्र हिंदी साहित्य के लिए आधुनिक गीता के नाम से विख्यात है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, मैथिली बोली के लोकप्रिय कवि हैं। मैथिली बोली अब मैथिली भाषा हो गई है क्योंकि वह बोली जिसमें साहित्य रचना होती है उसे भाषा का दर्जा दिया जाता है। तो मैथिली बोली है लेकिन इसे भाषा का दर्जा मिल चुका है। तो आप यह ध्यान रखेंगे, जिस बोली में साहित्य रचना होने लगती है वह बोली न होकर के भाषा बन जाती है। इस तरह से यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने जो है मैथिली बोली के लोकप्रिय कवि हैं विद्यापति जी। सही विकल्प है विद्यापति जी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अपना मस्तक काट के वीर हुआ कबीर किसकी पंक्ति है? अपना मस्तक काट के वीर हुआ कबीर, यह पंक्ति किसने कही है? दादू ने, रैदास ने, कबीर ने, आलम ने। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने है, दादू जी ने यह कहा है कि अपना मस्तक काट के वीर हुआ कबीर। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन हैं? अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन हैं? तो यहाँ पर आप देखेंगे अद्वैतवाद के प्रवर्तक जो माने जाते हैं उनका नाम है शंकराचार्य। अद्वैतवाद के प्रवर्तक शंकराचार्य जी माने जाते हैं। इसी के साथ आप और भी जान सकते हैं कि माधवाचार्य किसके हैं, रामानुजाचार्य किसके हैं और निम्बार्काचार्य किसके हैं, इनके प्रवर्तक कौन हैं। तो यहाँ पर ध्यान देने की बात है, इन सब के नाम आप जान सकते हैं। द्वैतवाद के प्रवर्तक माधवाचार्य, द्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है? माधवाचार्य। माधवाचार्य द्वैतवाद, माधवाचार्य द्वैतवाद, रामानुजाचार्य विशिष्टाद्वैतवाद और निम्बार्काचार्य द्वैताद्वैतवाद। इस तरह से आप जान सकते हैं द्वैताद्वैत निम्बार्काचार्य, विशिष्टाद्वैत रामानुजाचार्य, द्वैत माधवाचार्य और अद्वैत शंकराचार्य। तो आप सभी को याद कर सकते हैं इसी क्रम में। तो अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रेम सागर के लेखक कौन हैं? यह प्रश्न कई बार रिपीट किया गया परीक्षाओं में, इसको बड़े ध्यान से याद रखेंगे। सदल मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, लल्लू लाल, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। एक बार और देखें, सदल मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, लल्लू लाल, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद। तो यहाँ सही विकल्प है प्रेम सागर जो रचना है किसकी है? लल्लू लाल की, लल्लू लाल की। अगले प्रश्न पर चलते हैं।
अगला प्रश्न है, राउल वेल किसकी रचना है? राउल वेल किसकी रचना है? तो यहाँ पर ध्यान देंगे, राउल वेल रचना जो है चंदबरदाई की है, स्वयंभू की है, दामोदर शर्मा की है या रोडा कवि की है। तो यहाँ सही विकल्प आपके सामने है, रोडा कवि की रचना राउल वेल है। यह रचना पत्थरों पर लिखी गई लिपि है, प्रस्तर लिपि के रूप में विख्यात रचना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कनुप्रिया, कनुप्रिया के रचनाकार, कनुप्रिया के रचनाकार का नाम क्या है? यह नेट 2012 में पूछा गया है। तो इसमें आप ध्यान से देखेंगे, चार विकल्प दिए गए हैं, धर्मवीर भारती, शकुंतला माथुर, सुमित्रा नंदन पंत, रामविलास शर्मा। तो कनुप्रिया के सही विकल्प अगर आप देखेंगे तो धर्मवीर भारती जी हैं। कनुप्रिया के रचनाकार धर्मवीर भारती जी हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारे सामने, अरुण यह मधुमय देश हमारा, अरुण यह मधुमय देश हमारा पंक्ति किससे संबंधित है? यहाँ चार writer दिए गए हैं, चार लेखक दिए गए हैं, सुमित्रा नंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, मैथिली शरण गुप्त। तो इन चार विकल्पों में से आप अगर सही से देखें, अरुण यह मधुमय देश हमारा, यह पंक्ति किससे संबंधित है? किससे संबंधित है? तो सही विकल्प आपके सामने है, यह पंक्ति जयशंकर प्रसाद से संबंधित है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, आनंद अखंड बना था, आनंद अखंड बना था, पंक्ति का शेषांक है, छोटा सा भाग है, पंक्ति से संबंधित है। यह TGT 2015 में पूछा गया था, किससे संबंधित है? आनंद अखंड बना था, किसकी काव्य पंक्ति में यह पंक्ति आई हुई है? निराला, पंत, प्रसाद, महादेवी वर्मा। तो यहाँ सही विकल्प आपके सामने है प्रसाद। प्रसाद जी इस पंक्ति से संबंधित हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न इस तरह से है, संतन को कहाँ सी करी शुभ काम, संतन को कहाँ सी करी सो काम, आवत जात पनहिया टूटे, बिसरि गयो हरिनाम, बिसरि गयो हरिनाम। किसका कथन है? चतुर्भुज दास, सूरदास, कृष्णदास, कुंभन दास। यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं। आवत जात पनहिया टूटे, बिसर गयो हरिनाम। अगर चार विकल्प देखें तो इसमें कुंभन दास जी ठहरते हैं।
कि संतन को कहाँ सी करी सो काम, आवत जात पनहिया टूटे बिसर गयो हरिनाम। इससे संबंधित है कुंभन दास। कुंभन दास की यह पंक्ति है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, चंदायन के रचयिता हैं। चंदायन के रचयिता हैं। बहुत बार यह परीक्षा में पूछा गया है, बहुत ही बार परीक्षा में पूछा गया है। चंदायन, मुल्ला दाऊद, मंझन, कासिम शाह, कुतुबन, इस तरह से चार writer के नाम यहाँ दिए गए हैं, जिसमें यह रचना अगर देखें तो मुल्ला दाऊद की है चंदायन मुल्ला दाऊद। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सूरदास निम्न में से किस उपन्यास का पात्र है? सूरदास निम्न में से किस उपन्यास का पात्र है? मानस का हंस, रंगभूमि, गवन, कर्मभूमि। तो सही विकल्प आपके सामने है रंगभूमि। सूरदास जो पात्र है वो रंगभूमि रचना से है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न इस तरह से है, करुणालय, करुणालय गीत नाट्य किसकी रचना है? करुणालय गीत नाट्य किसकी रचना है? तो यहाँ पर ध्यान देने की बात है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, सुमित्रानंदन पंत, जयशंकर प्रसाद, हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से सही विकल्प आपके सामने है जयशंकर प्रसाद करुणालय गीत नाट्य के रचनाकार हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, चार चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई थी अवनी और अंबर तल में। यह पंक्ति किस काव्य रचना से ली गई है? यह पंक्ति किस काव्य रचना से ली गई है? आप ध्यान से देखें तो तुलसीदास आंसू से, तुलसीदास रचना से, आंसू रचना से, प्रेम पथिक रचना से, पंचवटी प्रसंग पंचवटी से। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने जो है पंचवटी रचना से ली गई है। चार चंद्र की चंचल किरणें खेल रही थी जलथल में, स्वच्छ चांदनी बिछी हुई थी अवनी और अंबर तल में। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, एक भारतीय आत्मा किस कवि का उपनाम है? एक भारतीय आत्मा के नाम से कौन से कवि जाने जाते हैं? TGT 2009 में पूछा गया है, राजस्थान पीएससी में भी पूछा गया 2011 में, यह बार बार पूछा जाने वाला है, तो इसको आप बड़े ध्यान से लेंगे। तो आपके सामने है एक भारतीय आत्मा के नाम से विख्यात कवि कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं। एक भारतीय आत्मा के नाम से विख्यात कवि कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं।
अगला प्रश्न है, गुल की बन्नो, गुल की बन्नो किस रचनाकार द्वारा लिखी गई कहानी है? गुल की बन्नो कहानी की बात की जा रही है। माखनलाल चतुर्वेदी, धर्मवीर भारती, सुमित्रानंदन पंत, उदय शंकर भट्ट। तो यहाँ पर ध्यान दें, गुल की बन्नो जो लिखी गई कहानी है किसकी कहानी हो सकती है? तो धर्मवीर भारती की कहानी हो सकती है। धर्मवीर भारती की कहानी गुल की बन्नो है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सुकवि नामक काव्य पत्रिका के संपादक कौन है? सुकवि नामक काव्य पत्रिका के संपादक कौन है? मुकुटधर पांडे, रामदेव त्रिपाठी, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, उदय शंकर भट्ट। तो सुकवि जो माने जाते हैं, सुकवि किंकर भी कहे जाते हैं, सुकवि जो माने गए हैं वह गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जी हैं। गया प्रसाद शुक्ल स्नेही जी माने जाते हैं। अगला प्रश्न जो इस तरह से है, दृग उर्झत टूटत कुटुंब जुरत चतुर चित प्रीति परति गाठ दुर्जन हिये दई नई यह रीत। यह जो है पंक्ति किस अलंकार से संबंधित है? इसमें कौन सा अलंकार प्रयोग में आया है? तो आप देखेंगे यहाँ पर सही देखिए तो असंगत अलंकार का प्रयोग हुआ है, असंगत अलंकार का। तो चौथा विकल्प आपका सही है, असंगत अलंकार। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सिक्का बदल गया कहानी किसकी है? कृष्णा सोबती, ज्ञान रंजन, मन्नू भंडारी, शिवमूर्ति। सही विकल्प है सिक्का बदल गया किसकी रचना है? कृष्णा सोबती, ज्ञान रंजन, मन्नू भंडारी, शिवमूर्ति। तो यहाँ सही विकल्प आपके सामने है कृष्णा सोबती। कृष्णा सोबती, सिक्का बदल गया, कृष्णा सोबती की रचना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, इंदु बाली की कहानी नहीं है। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है, इंदु बाली की कहानी नहीं है। पांचवा युग, निकम्मा लड़का, बिन छत का मकान, चुभन। तो चार रचनाएं दी गई हैं, कहानी दी गई है, जिसमें एक कहानी इंदु बाली की नहीं है। तो इंदु बाली की जो कहानी नहीं है उसका नाम है निकम्मा लड़का। निकम्मा लड़का।
किसकी भाषा को टकसाली भाषा कहा गया है?
सदल मिश्र, सदासुख लाल जी, लल्लू लाल जी, इंसा अल्लाह खां। चार विकल्प हैं। इन चार विकल्प में टकसाली भाषा की बात की जाए तो लल्लू लाल की रचना को टकसाली भाषा कहा गया है। लल्लू लाल जी की भाषा को टकसाली भाषा कहा गया है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। काव्य प्रकाश के रचनाकार कौन है? राजशेखर, विश्वनाथ, दंडी, मम्मट। यहाँ पर भी चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से आपका सही विकल्प है मम्मट काव्य प्रकाश के रचनाकार हैं। मम्मट काव्य प्रकाश के रचनाकार माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, कामायनी छायावाद का घोषणा पत्र है, किसने कहा है? मुक्तिबोध ने, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी ने, रामविलास शर्मा ने, रामचंद्र शुक्ल ने। तो यहाँ पर कामायनी को छायावाद का घोषणा पत्र किसने कहा है? इसका सही विकल्प है मुक्तिबोध ने कहा है। कामायनी छायावाद का घोषणा पत्र है, मुक्तिबोध ने कहा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। जब प्रसिद्ध अर्थ अथवा संकेतित अर्थबोध के मूल कारण उपलब्ध हो तब कौन सी शब्द शक्ति होती है? लक्षणा, अभिधा, व्यंजना, तात्पर्य। यहाँ पर आपका सही विकल्प होगा तब अभिधा होती है, अभिधा होती है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, रस निष्पत्ति के प्रथम व्याख्याता आचार्य माने जाते हैं। भट्टनायक, श्री भट्ट, भट्टलोल्लट, अभिनव गुप्त। यहाँ पर भी चार विकल्प दिए गए हैं और चार विकल्प में जो सही विकल्प है भट्ट लोल्लट। रस निष्पत्ति के प्रथम व्याख्याता आचार्य जो माने जाते हैं भट्ट लोल्लट जी हैं। कौन है? भट्ट लोल्लट जी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, आचार्य भरत मुनि ने रसों की संख्या कितनी मानी है? दस रस, सात रस, नौ रस, आठ रस। तो यहाँ पर भी चार विकल्प आपके सामने हैं। इन विकल्पों में से सही विकल्प है आठ मानी है। भरत मुनि ने अपने नाट्य शास्त्र में रसों से रसों की संख्या आठ मानी है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अलंकार संप्रदाय के प्रथम व्याख्याता आचार्य हैं आचार्य भामह, वामन, दंडी, उद्भट। तो यहाँ पर अलंकार संप्रदाय की बात की जा रही है। अलंकार संप्रदाय में प्रथम व्याख्याता आचार्य जो माने जाते हैं, आचार्य भामह माने जाते हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। नई समीक्षा के जनक माने जाते हैं। नई समीक्षा के जनक वर्ड्सवर्थ, इलियट, कोंचे, रिचर्ड्स। तो यहाँ पर नई समीक्षा के जनक की बात की जा रही है। जो नई समीक्षा के जनक हैं उनका नाम है इलियट, उनका नाम है इलियट। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म के रचनाकार माने जाते हैं। तो यहाँ पर चार विकल्प हैं, कॉलरिज, अर्नाल्ड, रिचर्ड्स, ड्राइडन। तो यहाँ पर देखिए चार विकल्प जो हैं उसमें से सही विकल्प आपके सामने जो है, सही विकल्प सी रिचर्ड्स, रिचर्ड्स माने जाते हैं। प्रिंसिपल ऑफ लिटरेरी क्रिटिसिज्म के रचनाकार रिचर्ड्स माने जाते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, अभिज्ञान शाकुंतलम का Hindi अनुवाद किसने किया? अभिज्ञान शाकुंतलम का Hindi अनुवाद किसने किया? कालिदास जी ने, सदल मिश्र ने, मैथिली शरण गुप्त ने, लक्ष्मण सिंह ने। तो बच्चों सभी को पता होगा अभिज्ञान शाकुंतलम का जो Hindi अनुवाद किया लक्ष्मण सिंह ने किया। किसने किया? राजा लक्ष्मण सिंह ने। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, चित्रशाला कहानी के रचनाकार माने जाते हैं विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक, उपेंद्रनाथ अश्क, सुमित्रानंदन पंत, सियाराम शरण गुप्त। तो यहाँ चार विकल्प हैं। चार विकल्प में सही विकल्प है विश्वम्भरनाथ शर्मा कौशिक जी चित्रशाला कहानी के रचनाकार माने जाते हैं। चित्रशाला कहानी का रचनाकार कौशिक जी माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, अवधी भाषा का प्रसिद्ध ग्रंथ रामचरितमानस की टीका निम्न में से किसने लिखी? किशोरीदास ने, महेंद्र रामचरण, जानकी प्रसाद, हरचरण दास। तो इस प्रश्न में भी चार विकल्प हैं। चार विकल्प में सही विकल्प आपके सामने है महेंद्र रामचरण दास, महेंद्र रामचरण दास। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कतकी पूनो कविता के रचयिता माने जाते हैं। कतकी पूनो कविता के रचयिता जो माने जाते हैं रसखान जी हैं, घनानंद जी हैं, अज्ञेय जी हैं, दिनकर जी हैं। तो यहाँ पर सही विकल्प है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी को माना जाता है कतकी पूनो के कविता के रचयिता। अगला प्रश्न है, वियोगी हरि का पूरा नाम क्या था? यह प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। इस प्रश्न पर बड़े ध्यान से रखेंगे। यहाँ विकल्प दिए गए हैं इस तरह जो बहुत ही संदेह करने वाले होते हैं। श्री हरि द्विवेदी, एक विकल्प दिया गया है श्री हरि द्विवेदी, दूसरा है हरिचरण दास, तीसरा विकल्प है हरिहर प्रसाद द्विवेदी और चौथा है हरिप्रसाद द्विवेदी। यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं। इन चार विकल्पों को आप ध्यान से देखें तो आपको मिलेगा सही विकल्प हरिप्रसाद द्विवेदी जी। वियोगी हरि का पूरा नाम है हरिप्रसाद द्विवेदी जी। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। त्रिधारा काव्य के रचनाकार कौन हैं? PGT Hindi में पूछा गया है, PGT 2011 में पूछा गया है। सुभद्रा कुमारी चौहान, हरप्रसाद द्विवेदी, मैथिली शरण गुप्त, सोहनलाल त्रिवेदी। तो इस तरह से अगर देखें तो यहाँ पर चार विकल्प भी दिखाई पड़ रहे हैं, जिसमें से त्रिधारा काव्य के रचनाकार माने जाते हैं सुभद्रा कुमारी चौहान को। अगला प्रश्न है, बंद गली का आखिरी मकान किस प्रकार का संग्रह है? बंद गली का आखिरी मकान निबंध संग्रह, कहानी संग्रह, काव्य संग्रह, एकांकी संग्रह। यहाँ चार विकल्प हैं, जिसमें से दूसरा विकल्प सही है, कहानी संग्रह। अगले प्रश्न पर चलते हैं। राम जी की चींटी राम जी का शेर निबंध संग्रह के रचनाकार हैं कन्हैया लाल मिश्र प्रभाकर, मन्नू भंडारी, धर्मवीर भारती, पूरन चंद टंडन। तो यहाँ भी चार विकल्प आपको दिख रहे हैं। इन चार विकल्पों में से धर्मवीर भारती विकल्प सही माना जा रहा है। धर्मवीर भारती, राम जी की चींटी राम जी का शेर निबंध धर्मवीर भारती जी का है। अगला प्रश्न है, रघुवंशम किसकी कृति है? चाणक्य की, भरतमुनि की, व्यास की, कालिदास की। तो यहाँ पर रघुवंशम की बात की जा रही है। और जब भी रघुवंशम की बात हो, रघुवंशम, कुमार संभवम, कालिदास काव्यामृतम, मेघदूतम, ये सभी रचनाएं कालिदास की मानी जाती हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कोलार कर्नाटक की रचना किसने की है? जगदीश चंद्र माथुर, भुवनेश्वर, मोहन राकेश, उदय शंकर भट्ट। कोलार कर्नाटक रचना है, कोलार कर्नाटक के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने जो है जगदीश चंद्र माथुर जी कोलार कर्नाटक के रचनाकार माने जाते हैं। अगला विकल्प है, सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन वर्ष क्या था? सरस्वती पत्रिका जो काशी से निकलती थी, बाद में प्रयाग इलाहाबाद से निकलने लगी। इसका प्रकाशन वर्ष अगर बात करें तो प्रकाशन वर्ष चार विकल्प दिए गए हैं, 1903, 1900, 1905, 1908। तो चार विकल्प में सही विकल्प है 1900 में। इस तरह से यह विकल्प 1900 होगा। 1903 में इलाहाबाद से छपने लगी थी। इसी तरह से कल्पना पत्रिका का संपादक कौन है? सुमित्रानंदन पंत, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, भवानी प्रसाद मिश्र, भगवती चरण वर्मा। तो 51 प्रश्न में जो सही विकल्प है यह विकल्प होगा भवानी प्रसाद मिश्र। कल्पना पत्रिका के संपादक भवानी प्रसाद मिश्र जी हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न इस तरह से है, रामचरितमानस महाकाव्य की रचना का श्री गणेश कब हुआ था? 1500 ईस्वी में, 1590 ईस्वी में, 1600 ईस्वी में, 1574 ईस्वी में। चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से चौथा विकल्प आपके सामने सही है। 1574 ईस्वी में श्री रामचरितमानस का महाकाव्य का श्री गणेश हुआ। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, बया का घोंसला आंचलिक उपन्यास के रचनाकार हैं। बया का घोंसला, तो चार विकल्प यहाँ भी दिए गए हैं, माखनलाल चतुर्वेदी, राम नरेश त्रिपाठी, सुमित्रानंदन पंत और चौथा ऑप्शन है उदय शंकर भट्ट। तो यहाँ बया का घोंसला जो है उपन्यास के रचनाकार हैं माखनलाल चतुर्वेदी। कौन है? माखनलाल चतुर्वेदी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, इदन नमम, इदन नमम रचना के रचनाकार हैं। यह परीक्षाओं में कई बार पूछा गया है। यह ऐसी रचना है जो देखने में लगती है संस्कृत की है, जबकि यह हिंदी की रचना है। इसके रचनाकार पूछे जा रहे हैं, तो आप ध्यान से इसे देखेंगे। राम नरेश त्रिपाठी, चतुरसेन शास्त्री, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने जो है चतुरसेन शास्त्री जी हैं, चतुरसेन शास्त्री जी। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो इस प्रकार से है, अमेरिकी विश्वविद्यालय में हिंदी किस यात्रा वृत्त का प्रकरण है? ठेले पर हिमालय, चीड़ों पर चांदनी, अप्रवासी की यात्राएं, मेरी यूरोप यात्रा। तो यहाँ पर अमेरिकी विश्वविद्यालय में हिंदी किस यात्रा वृत्त का प्रकरण माना जा रहा है? तो प्रकरण की बात अगर की जा रही है तो प्रकरण होगा अप्रवासी की यात्राएं, अप्रवासी की यात्राएं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सन बयालीस के संस्मरण किसकी रचना है?
सन बयालीस के संस्मरण विष्णु प्रभाकर, रामधारी सिंह दिनकर, मैथिली शरण गुप्त, श्री राम शर्मा। चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें से चारों विकल्प में सही विकल्प आपके सामने है डी डी ऑप्शन श्री राम शर्मा। सन बयालीस के संस्मरण श्री राम शर्मा जी के हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, बस द्वार से सोपान तक, दस द्वार से सोपान तक आत्मकथा के लेखक हैं हरिवंश राय बच्चन, रामविलास शर्मा, लोचन प्रसाद पांडे, यशपाल। तो इसमें सही विकल्प है दस द्वार से सोपान तक। यह आत्मकथा है किसका है? हरिवंश राय बच्चन का, हरिवंश राय बच्चन का। तो इसी तरह से अगली रचना है चित्ररेखा। किस कवि की रचना है? कुतुबन की, जायसी की, उस्मान की, मंझन की। चित्ररेखा की बात की जाए तो चित्ररेखा जो है जायसी की रचना है, जायसी की रचना। अगर चित्रलेखा पूछा जाता तो भगवती चरण वर्मा हो जाता। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, बुद्धू का कांटा कहानी के लेखक कौन हैं? माखनलाल चतुर्वेदी, भगवती चरण वर्मा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, वृंदावन लाल वर्मा। चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें सही विकल्प है कि माखनलाल चतुर्वेदी, भगवती चरण वर्मा, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, वृंदावन लाल वर्मा। तो इसमें चार विकल्पों में से एक विकल्प सही माना जा रहा है, जो सी विकल्प है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, बुद्धू का कांटा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो है, आम आग का दरिया, आग का दरिया किसकी रचना है? भीष्म साहनी की, कृष्णचंद्र की, इस्मत चुगताई की, कुर्रतुल कुर्रतुल एन हैदर की। तो इस तरह से चार रचनाकार दिए गए हैं आग का दरिया। तो यह आग का दरिया की बात करें तो आग का दरिया जो रचना है कुर्रतुल एन हैदर की, कुर्रतुल एन हैदर की। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, ध्वन्यालोक के रचनाकार हैं आनंदवर्धन, मम्मट, वामन, उद्भट। इसका सही विकल्प है आनंदवर्धन। इसका सही विकल्प है आनंदवर्धन। अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रगतिवाद काव्य सृष्टि है। प्रगतिवाद काव्य सृष्टि है। दार्शनिक, वर्ग चेतन प्रधान, यथार्थवादी, वैयक्तिक यथार्थ। यहाँ पर सही विकल्प आपका है वर्ग चेतन प्रधान।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अपराजिता के लेखक हैं दिनकर, नरेंद्र शर्मा, रामेश्वर शुक्ल अंचल, माखनलाल चतुर्वेदी। तो यहाँ पर अपराजिता के लेखक हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल, रामेश्वर शुक्ल अंचल। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निशा निमंत्रण के रचनाकार हैं माखनलाल चतुर्वेदी, रामदेव त्रिपाठी, सुमित्रानंदन पंत, हरिवंश राय बच्चन। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें से निशा निमंत्रण का सही विकल्प है हरिवंश राय बच्चन, हरिवंश राय बच्चन। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निराला के किस रचना में प्रबंधात्मकता है? तुलसी, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, नए पत्ते, सरोज स्मृत। चार रचनाएं दी गई हैं, तुलसीदास, कुकुरमुत्ता, सरोज स्मृत, नए पत्ते। तो यहाँ पर चार रचनाएं हैं, इसमें सही विकल्प है तुलसीदास। तुलसीदास में प्रबंधात्मकता है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो है, प्रवासी के गीत किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर की, नरेंद्र शर्मा की, सुमित्रानंदन पंत की, हरिवंश राय बच्चन की। तो प्रवासी के गीत जो है सही विकल्प आपका है नरेंद्र शर्मा की है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कामायनी का मूल दर्शन क्या है? कामायनी का मूल दर्शन क्या है? बौद्ध दर्शन, चार्वाक दर्शन, प्रतिभिज्ञा दर्शन, जैन दर्शन। तो सही विकल्प आपके सामने है प्रतिभिज्ञा दर्शन। कामायनी का मूल दर्शन है प्रतिभिज्ञा दर्शन। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो इस तरह से है, राम की शक्ति पूजा किस श्रेणी की कविता है? राम की शक्ति पूजा किस श्रेणी की कविता है? हाइकू, मुक्तक कविता, अकविता, लंबी कविता। यहाँ पर भी चार विकल्प दिए गए हैं, जिसमें राम की शक्ति पूजा लंबी कविता के रूप में वर्णित है। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। छायावादी युग का प्रवर्तक किसे कहा जाता है? छायावादी युग का प्रवर्तक किसे कहा जाता है? जयशंकर प्रसाद को, सुमित्रा नंदन पंत को, महादेवी वर्मा को, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। चार विकल्प में सही विकल्प आपके सामने जो है जयशंकर प्रसाद को। जयशंकर प्रसाद को छायावाद के युग प्रवर्तक के रूप में देखा जाता है। अगले प्रश्न पर है, जयशंकर प्रसाद की कृति नहीं है। चार रचनाएं दी गई हैं जिसमें जयशंकर प्रसाद की कृति नहीं है। कामायनी, दीपशिखा, झरना, कानन कुसुम। तो यहाँ पर जयशंकर प्रसाद की रचना नहीं है, कृति नहीं है दीप शिखा। दीप शिखा की बात करें जयशंकर प्रसाद की नहीं है। अगले, अगली प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, महाकवि भूषण की रचना है। महाकवि भूषण की रचना है हुंकार, रेणुका, छत्रसाल दशक, चिदम्बरा। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं चार रचनाएं दी गई हैं, जिसमें छत्रसाल दशक महाकवि भूषण की रचना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो इस तरह से है, सुजान शब्द का प्रयोग किस कवि की कविता में सर्वाधिक हुआ है? ठाकुर, विद्यापति, भूषण, घनानंद। सही विकल्प है घनानंद की कविता में सुजान शब्द का प्रयोग सबसे ज्यादा हुआ है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। नरोत्तम दास की प्रसिद्ध कृति रचना का नाम क्या है? सुदामा चरित, हनुमान बाहुक, काबू कल्पद्रुम, काव्य कल्पद्रुम, बरवै रामायण। यहाँ पर आपको लिखना होगा काव्य कल्पद्रुम, काव्य कल्पद्रुम। तो यहाँ पर चार रचनाएं दी गई हैं, जिसमें से नरोत्तम दास की प्रसिद्ध रचना पूछी जा रही है। तो नरोत्तम दास की प्रसिद्ध रचना जो है सुदामा चरित है। नरोत्तम दास की प्रसिद्ध रचना क्या है? सुदामा चरित। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो है, निम्नलिखित कवियों में अष्टछाप के कवि नहीं हैं। यहाँ अष्टछाप के कवि नहीं है ये पूछा जा रहा है। तो चतुर्भुज दास, गोविंद स्वामी, सूरदास ये सभी हैं। यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, रैदास अष्टछाप के कवियों में नहीं आते हैं। अगला प्रश्न है, प्रेम वाटिका किसकी रचना है? प्रेम वाटिका किसकी रचना है? मीराबाई, नंददास, रसखान, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने है प्रेम वाटिका जो है रसखान की रचना है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। कबीर की भाषा कहलाती है मैथिली भाषा, ब्रज भाषा, अवधी भाषा, सधुक्कड़ी भाषा। तो कबीर की भाषा जो कहलाती है सधुक्कड़ी भाषा कहलाती है। अगला प्रश्न इस तरह से है, चंदायन के रचयिता हैं। चंदायन के रचयिता जो माने जा रहे हैं मुल्ला दाऊद, जायसी, मंझन, दादू दयाल। चार कवि दिए गए हैं, जिसमें से सही विकल्प आपके सामने जो है मुल्ला दाऊद चंदायन के रचयिता हैं।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, पंक्ति किसकी है? तो यह पंक्ति जैसे ही पढ़ी जाती है तुरंत नाम याद आ जाता है कि दास मलूका कह गए और सबके दाता राम। तो यहाँ सही ऑप्शन आपका है मलूक दास। आपका सही ऑप्शन है मलूक दास। आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सन 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की थी? सन 1800 में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना, तो देखिए फोर्ट विलियम कॉलेज के जो प्रिंसिपल थे उसमें से उन्होंने ही स्थापित किया होगा। तो Sadal Mishra, Lallulal, John Gilchrist, Lord Wellesley, Lord Wellesley जो लिखा गया है। तो इस तरह से चार ऑप्शन दिए गए हैं जिसमें फोर्ट विलियम कॉलेज के स्थापना की है तो जॉन गिलक्राइस्ट ने की है, जॉन गिलक्राइस्ट ने की है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। कामायनी की श्रद्धा निम्नलिखित में से किसका प्रतीक है? बुद्धि का प्रतीक, आनंद का, भक्ति का, हृदय का। तो कामायनी की श्रद्धा जो है हृदय का प्रतीक है। हमेशा याद रखेंगे, हृदय का प्रतीक है कामायनी की श्रद्धा, श्रद्धा। इसी तरह से अगला प्रश्न है, अनाम दास का पोथा शीर्षक उपन्यास के लेखक हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी, वृंदावन लाल वर्मा, सुविंदानंदन पंत, अमृत अमृतलाल नागर। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं जिसमें से सही विकल्प आपका है हजारी प्रसाद द्विवेदी। सही विकल्प आपका है हजारी प्रसाद द्विवेदी। अगले विकल्प पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, सरकटी लाश उपन्यास के लेखक हैं लज्जाराम मेहता, गोपाल राम गहमरी, देवकी नंदन खत्री, उदय शंकर भट्ट। तो आपका सही विकल्प है गोपाल राम गहमरी सरकटी लाश उपन्यास के लेखक हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो इस तरह से है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, निबंध है, यह एक निबंध रचना है। निबंध संग्रह के लेखक का नाम बताना है। कुबेरनाथ राय, राम नरेश त्रिपाठी, विद्यानिवास मिश्र, विष्णु प्रभाकर। तो यहाँ पर मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, इसका सही विकल्प आपके सामने जो है विद्यानिवास मिश्र जी हैं, जिन्होंने कहा है मेरे राम का मुकुट भीग रहा है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। उदित उदयगिरि मंच पर रघुवर बाल पतंग, बिकसे संत सरोज सब हर से लोचन भृंग, यह पूरी पंक्ति है जिसमें अलंकार पूछा गया है। उत्प्रेक्षा अलंकार, व्यतिरेक अलंकार, उपमा अलंकार, रूपक अलंकार। यहाँ पर जो चार अलंकार पूछे गए हैं इसका सही विकल्प आपको ढूंढना है कि इसमें उदित उदयगिरि मंच पर रघुवर बाल पतंग कहा जाता है। जब संभावना व्यक्त की जाती है तो उत्प्रेक्षा होता है, यहाँ कोई संभावना नहीं है, व्यतिरेक भी नहीं है। उपमा तब होता है जब किसी से समानता की जाती है, उपमा। और जब किसी का वर्णन हूबहू उसी के अर्थ में किया जाए, जब भेद करना अंतर न हो पाए, भेद करना संभव न हो पाए, ऐसी जगह जो अलंकार होता है रूपक अलंकार होता है। तो आपका सही विकल्प यहाँ होगा रूपक अलंकार। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष की बात की जा रही है, कौन थे? बाल गंगाधर खेर, काका कालेलकर, बाल गंगाधर तिलक, मुंशी आयंगर। चार विकल्प दिए गए हैं जिसमें से सही विकल्प आपका है बाल गंगाधर खेर। आप याद रखेंगे बाल गंगाधर तिलक भी नाम आता है, भ्रमित होते हैं। यहाँ सही विकल्प आपका रहेगा बाल गंगाधर खेर, राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। मगही किस उपभाषा की बोली है? पश्चिमी Hindi की, बिहारी की, राजस्थानी Hindi की, पूर्वी Hindi की। तो मगही जो होती है, मैथिली, मगही और भोजपुरी बिहारी की बोलियां हैं। बिहारी की बोलियां हैं मैथिली, मगही और भोजपुरी। पश्चिमी की हैं खड़ी बोली, ब्रज, कन्नौजी, बांगरू, बुंदेली। तो इस तरह से पश्चिमी की है, राजस्थानी की है मेवाती, जयपुरी, मालवी और मारवाड़ी। इसी तरह पूर्वी की हैं अवधी, छत्तीसगढ़ी और बघेली। तो याद रखें यहाँ बिहारी ऑप्शन आपका सही है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, ऋषि शब्द का स्त्रीलिंग है। ऋषि पत्नी, ऋषिणी, ऋषिका, ऋषि। तो यहाँ सही विकल्प आपका है ऋषिका। ऋषि का स्त्रीलिंग है ऋषिका। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो इस तरह से है, नारी तुम केवल श्रद्धा हो पंक्ति किस रचना में है? यह पंक्ति किस रचना में है? नारी तुम केवल श्रद्धा हो।
तो अगर नारी तुम केवल श्रद्धा हो देखा जाए तो कामायनी, चंद्रगुप्त, साकेत, भारत भारती। तो नारी तुम केवल श्रद्धा हो, यह अगर देखा जाए सही से तो चौथे विकल्प भारत भारती से है, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। इसी तरह से अगले विकल्प पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, हम कौन थे, क्या हो गए हैं और क्या होंगे अभी, आओ विचारे आज मिलकर यह समस्याएं सभी। उपयुक्त काव्य पंक्तियां किस कवि की हैं? यहाँ पर कब लिखा गया है, आपको कवि समझना है जो गलत हुआ है। कवि की है, किस कवि की है? मैथिली शरण गुप्त की, राम नरेश त्रिपाठी की, माखन लाल चतुर्वेदी की, बालकृष्ण शर्मा नवीन की। तो 89 में जो सही विकल्प आपका है, विकल्प ए सही है, मैथिली शरण गुप्त की। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न, कुंवर नारायण किस सप्तक के कवि हैं? ये बहुत पूछा जाता है। चार सप्तक हिंदी साहित्य में बताए गए हैं। इन चार सप्तकों में जो कवि हैं उन कवियों को बहुत पूछा जाता है। इनको याद करना है तो हमारे ही चैनल पर तार सप्तक का वीडियो दिया गया है, जिसमें सूत्र विधि से आपको समझाया भी गया है कि किस सप्तक में कौन से कवि हैं। चा, चारों सप्तक के बारे में अच्छे से बताया गया है। तो आप वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर, चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से सप्तक देखकर आसानी से याद कर सकते हैं। तो कुंवर नारायण किस सप्तक के कवि हैं, ऐसा पूछा गया है। तो कुंवर नारायण तीसरे सप्तक के कवि माने जाते हैं। कुंवर नारायण जी तीसरे सप्तक के कवि माने जाते हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है हमारे सामने, तार सप्तक के संपादक कौन है? अब यहाँ पूछा गया संपादक कौन है। तार सप्तक के संपादन में किसने अपना सहयोग दिया है? तो शमशेर बहादुर सिंह जी हैं, जगदीश चंद्र गुप्त जी हैं, सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी हैं, धूमिल जी हैं। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने मिल गया है। सही विकल्प है सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय जी हैं, तार सप्तक के संपादक। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार नहीं है। यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, जिसमें पहले मनोवैज्ञानिक उपन्यासकार लिखा गया, फिर पूछा गया नहीं है। और हम जैसे मनोवैज्ञानिक का नाम देखते हैं वैसे सही ऑप्शन को टिक कर देते हैं, जैसे जैनेन्द्र, अज्ञेय सभी हैं, इलाचंद जोशी भी हैं। तो यहाँ पर आपको देखना है कि कौन नहीं है। तो जो नहीं है वो है मनोहर श्याम जोशी। मनोहर श्याम जोशी जी नहीं है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न इस तरह से है, महाकवि देव की रचना है। अब यहाँ पूछा गया है रचना है, रसराज है, श्रृंगार निर्णय है, काव्य निर्णय है या अन्य कोई है। तो यहाँ पर सही है महाकवि देव की रचना है भाव विलास। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो इस तरह से है, नायिका भेद पर आधारित ग्रंथ रसमंजरी के रचनाकार हैं। ये सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा गया है, रसमंजरी के रचनाकार, जो कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। तो आप इसे ध्यान से देख सकते हैं कि रसमंजरी के रचनाकार जो हैं नंददास जी हैं। रसमंजरी के रचनाकार कौन है? नंददास जी हैं। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो हमारे सामने है, Hindi नई चाल में ढली, यह कथन किसका है? श्याम सुंदर दास, महावीर प्रसाद द्विवेदी, भारतेंदु हरिश्चंद्र, राधा कृष्ण दास। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। भारतेंदु हरिश्चंद्र आपका सही विकल्प है, भारतेंदु हरिश्चंद्र। ये भारतीय लिखा गया है, इसे भारतेंदु हरिश्चंद्र पढ़ना है। क्या पढ़ना है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, भारतेंदु। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, भीतर भीतर सब रस चूसे, जोर जोर से हंसी हंसी तन मन धन लूटे मूसे, ऐसा अगर कुछ लिखा रहे तो यहाँ ऐसी पंक्ति जो है किसकी है ये पूछा जा रहा है। तो ऐसी पंक्ति किसकी है ये आपको बताना है। यहाँ चार ऑप्शन दिए गए हैं, ठाकुर जगमोहन सिंह, प्रताप नारायण मिश्र, बालकृष्ण भट्ट, भारतेंदु हरिश्चंद्र। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने जो है, सही विकल्प है भारतेंदु हरिश्चंद्र। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नवजागरण का अग्रदूत Hindi के किस लेखक को कहा जाता है? नवजागरण का अग्रदूत Hindi के किस लेखक को कहा जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र को, शिव प्रसाद सितारे हिंद को, मुंशी प्रेमचंद को, मैथिली शरण गुप्त को। तो नवजागरण का अग्रदूत कहा जाता है तो भारतेंदु हरिश्चंद्र को। यहाँ भी भारतीय लिखा गया है, इसे आप भारतेंदु ही पढ़ेंगे, भारतेंदु हरिश्चंद्र को। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निराला की कविता राम की शक्ति पूजा पर किस रचना का सर्वाधिक प्रभाव माना जाता है? राम की शक्ति पूजा पर किस रचना का सर्वाधिक प्रभाव माना जाता है? आप इसको ध्यान से देखेंगे, वाल्मीकि रामायण से, कृतिवास रामायण से, रामचरितमानस से, शिव पुराण से। यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने है, कृतिवास रामायण का सबसे अधिक प्रभाव माना जाता है।
अगले प्रश्न पर चलते हैं। यादों की बारात किसकी आत्मकथा है? फणीश्वरनाथ रेणु की, राही मासूम रजा की, जोश मलिहाबादी की, सुमित्रा नंदन पंत की। तो यहाँ पर सही विकल्प आपके सामने आ गया है, जो सही विकल्प है जोश मलिहाबादी की। जोश मलिहाबादी की रचना है यादों की बारात। अगले प्रश्न के तरफ चलते हैं। गालिब छूटी शराब इनमें से किसकी आत्मकथा है? चार रचनाकार दिए गए हैं, जिसमें से किसकी आत्मकथा है गालिब छूटी शराब? मोहन राकेश, मुद्रा राक्षस, कमलेश्वर, रविंद्र कालिया। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं। इन चार ऑप्शनों में सही विकल्प आगे आपके सामने, सही विकल्प है रविंद्र कालिया। इस तरह से आज हम सभी ने सौ प्रश्न की श्रृंखला पढ़ी है। यह सौ प्रश्न परीक्षा में बहुत बार पूछे जा रहे हैं, इनको एक बार जरूर पढ़ें और आप अपने सुझाव हमारे कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। किसी भी तरह का सुझाव आपको प्रश्नोत्तरी से संबंधित चाहिए हमें कमेंट में लिखकर बताएं, हम आपके सुझाव को जरूर से जरूर पूरा करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।